प्यारे दोस्तों नमस्कार, जय हिंद। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों पिछले एक हफ्ते से जो स्ट्रेस चल रहा है, जो तनाव चल रहा है विद्यार्थियों में महिला आरक्षण को लेकर के, कि जो 50% आरक्षण मुख्यमंत्री भजनलाल जी ने दिया है, राजस्थान सरकार ने महिलाओं को जो आरक्षण दिया है उसको लेकर के तनाव चल रहा था। और आज तारीख है 20 जून 2024। जैसा कि आपको पता था, जैसा मैंने कई वीडियोस में बताया भी था कि जो युवा हैं वो हल्ला बोल करेंगे 20 जून को सुबह 10 बजे शहीद स्मारक के ऊपर, ठीक है। तो आज वहाँ पे प्रदर्शन भी हुआ और मुख्यमंत्री भजनलाल जी ने उसको लेकर के एक फैसला भी दिया। उस प्रदर्शन को लेकर के वो फैसला क्या है, क्या वो विद्यार्थियों के हित में है या नहीं है, और उस फैसले से आगे क्या असर होने वाला है विद्यार्थियों के करियर के ऊपर और क्या असर होने वाला है भर्ती परीक्षाओं के ऊपर, उसके बारे में अपने आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना और वन बाय वन आपके सारे पॉइंट्स क्लियर कर लेना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ देखो, मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा का अभिनंदन कार्यक्रम हुआ था आज और उसके अंदर उन्होंने बताया कि जो तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती में महिला आरक्षण 50% दिया गया है उसके ऊपर महिलाओं ने क्या किया, अभिनंदन आभार किया मुख्यमंत्री जी का। देखिए ध्यान से समझिए, जो आपको पता है कि तृतीय श्रेणी अब, अब तक दो भर्तियों में अपडेट आ चुका है, एक तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती के अंदर 50% आरक्षण का और एक महिला पुलिस कर्मी के अंदर 33% आरक्षण का। तो उस पर जो राजस्थान की लड़कियां थी, बहनें थी, वो गए मुख्यमंत्री जी का उन्होंने आभार व्यक्त किया कि उन्होंने अच्छा मौका दिया लड़कियों को, ठीक है। इस पर उन्होंने मुख्यमंत्री भजनलाल जी ने उन्होंने कहा कि मैंने महिलाओं को मौका दिया है, इसका मतलब ये नहीं है कि मैंने युवाओं को भूल चुका हूँ, लड़कों को मैं भूल चुका हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। किसी के साथ मैं नाइंसाफ़ी नहीं करना चाहता, सबको मैं बराबर रखना चाहता हूँ, ऐसा उन्होंने कहा। और उन्होंने क्या कहा कि मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा का युवाओं को बड़ा संदेश, युवाओं को विश्वास दिलाता हूं कि आपको भी वंचित नहीं रखा जाएगा, जहां जरूरत होगी वहां युवाओं को भागीदारी दी जाएगी, तैयारी करिए, आगे और भी वैकेंसी आने वाली है, प्रदेश के युवाओं को निराशा नहीं होगी। मतलब कि दोस्तों उन्होंने बातों बातों में ये भी बता दिया कि आगे वैकेंसीज आने वाली है, मतलब उनके माइंड में अभी भी एक प्लान चल रहा है आगे की वैकेंसीज को लेकर के कि आगे हम वैकेंसीज कराएंगे। और उन्होंने ये कहा कि जैसे युवा आप निराश हो रहे हैं ना, निराश मत होइए, आप तैयारी करते रहिए, आपके लिए वैकेंसीज तैयार की जा रही हैं। इस बात से निराश मत होइए कि महिलाओं को 50% आरक्षण मिल गया, हमारी सीट छीन ली गई है, या महिलाओं को पुलिस विभाग में 33% आरक्षण मिल गया तो हमारी सीट छीन ली गई है, ऐसा कुछ नहीं है। जहां पे मौका मिलेगा भागीदारी दी जाएगी पुरुषों को भी।
ठीक है ना। ऐसा उन्होंने कहा है, ऐसा उनका आज का अपडेट है। तो दोस्तों मैं भी यही कहना चाहूँगा कि बस आप लोग टेंशन वगैरह छोड़ के आप लोग है ना भर्तियों की तैयारी करते रहो, ठीक है। भर्ती परीक्षाओं की तैयारी करो, जैसे ही भर्तियां आती रहेंगी आप बैक टू बैक एग्जाम देते जाना और आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। देखो यार, आपको अपनी एक सीट से मतलब रखना है, सिंपल सी बात है। कितना कंपटीशन है, कितने फार्म भरे गए, कितना आरक्षण है, ये सब चीज़ें साइड में रख दो। एक चीज़ पे फोकस करो, क्या कि मुझे मेरी एक सीट फिक्स करनी है, मुझे इतनी स्ट्रांगली तैयारी करनी है कि मेरी एक सीट फिक्स हो जाए। ये आपके मन में होना चाहिए थॉट जब आप भी तैयारी करें, ठीक है दोस्तों। तो बाकी आपकी कोई भी सजेशन है, कोई भी राय है, या आप कोई टिप्पणी करना चाहते हैं कि मुख्यमंत्री भजनलाल जी ने ऐसा क्यों कहा है या ऐसा कहने के पीछे उनकी मंशा क्या थी, जो भी आप सोचते हो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट जरूर करना, ठीक है दोस्तों। और बाकी कोई भी डाउट क्वेरी है पूछ सकते हो, whatsapp group से जुड़ना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अन्य गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी के लिए चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट आप लोग वहाँ से वीडियोस देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। वीडियो को जितना हो सकता है शेयर जरूर कर देना यार बिना कहे, ताकि जो अपडेट है राजस्थान गवर्नमेंट की साइड से वो सभी लोगों को पता लग जाए। जय हिंद, जय भारत।